यूपी के अम्रोहा में रैली को संबोधित करते हुए कॉंग्रस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांदी ने कहा कि गठवंदन की सरकार बनने के बाद युवाओं, किसानों और महिलाओं को लाब होगा सभी के लिए हमने रोडमाप तयार किया है, राहूल ने कहा कि गठवंदन की सरकार बनने के बाद आंगनबाडी का मांदे दुगना हो जाएगा राहूल ने कहा कि युवाओं को रोजगार के नाम पर भाजपा ने ठगा है, देश में 30 लाख पोस्ट खाली है, सभी पदों पर भरती की जाएगी आंगनवारी और आश्चा की महिलाएं, आप अच्छी तरह सुन लो, जो आज आपको अंदनी मिल रही है, उसे हम चुनाओ के बाद गुगना करने चाह रहे हैं अब युगा कहेंगे, राहू जी, हमारा क्या होगा? नरेंद्र मोधी जी ने हमें जूट बोला, दो करोर रोजगार की बात की, पंदर लाग रुपए बैंट अकॉंट में डालने की बात की, अगर सीधा हमारे मुँपे नरेंद्र मोधी ने जूट बोला, तो मैं आपको दो तीन चीज़े कहना चाहता हूँ, सबसे पहले हमें चक्किया हिंदुस्तान की सर्कार में 30,00,000 खाली पोस्ट पड़ी हुई है, सबसे पहला काम यह जो 30,00,000 सरकारी नौपिया हैं हम आपके हवाले पर देंगे।